कन्नोच के इत्र वैपारी जिस तरह लगातार एक से बढ़कर एक इत्र तयार कर रहे हैं इसी तरह इत्र वैपारी कुछ अलग हटकर भी कई ऐसी चीजे तयार कर रहे हैं जो की लोगों के लिए बहुत फायदे मंद और असरदार साबित हो रही है ऐसे ही इत्रवयपारी ने एक fairness kit बनाई है जो की पूरी तरह से natural तरीके से बनाई गई है इस fairness kit से चहरे की खोई हुई चमक वापस आएगी वही इत्रवयपारी से जानते हैं कि किस तरह इस kit को तयार किया गया है सक्ति एक registered trademark हमारा है और इसका दसकों पुराना हमारी बल्क मैनिफेक्चिरिंग सप्लाई और एक्स्पोर्टर हम है इधर करोना के बाद से जिस तरह की परिस्थितियां सामने आई और उसके लावा भी जो हमने थोड़ा सा ये अनुबह से महसूस किया कि केमिकल का ये जमाना है सेंथिटिक का लेकिन अब लोग थोड़ा इससे हट के कुछ नेचरल चाहते हैं नेचरल की तरफ लोगों का रुजान बढ़ रहा है बस यही एक थीम थी हमारी कि हमने सक्ती को आनलाइन भी कर दिया लेकिन केमिकल बेस ना हो वो नेचरल हो चोटा सा प्रियास किया तो आनलाइन में हमने एमेजान फिलिपकार्ट और जियो मार्ट ओएन डीसी पे किया उसके बाद पिर हमने ये कि ये उन प्रोड़क्ट में तो लंबी रेंज है उसके साथ हमने एक ही फेरनेस किट भी लांच की जो कि इन्डिविजियोल सारे प्रोड़क्ट हमारे अलग-अलग है लेकिन इस फेरनेस किट में मैं शार्ट में आपको प्रोड़क्ट बताता हूँ कि जो हमने इन प्रोड़क्ट को इसमें किया है यह हमारा हर एक में प्रोमो रखा हुआ है सबसे पहला मानों के सरीर का हिस्सा होता है चेहरा और चेहरे में सबसे ऐहम हिस्सा चेहरे होता है और उस चेहरे में मार्केट में इतने सोफस और इतने फेस वासेज वगरा आ गये हैं लेकिन पाइनली दे आर बेस्ट डान केमिकल्स और उसका असर ये होता है कि हमारी तुचा भी धीरे धीरे से जैसे आप एक डिर्ड होनी सुरू हो जाती है रूड हो जाती है आप देखा होगा कि अगर आप बहुत लोग बगए मेकप के बड़े अच्छे नहीं लगते हैं ब धीरे धीरे डिर्ड होने लगती है और डिर्ड होने के बाद उस स्किन का जो एक ग्लो है जो रेडियेसन है वो खतम हो जाता है और तुचा एक तरीके से बिल्कुल रूखी हो जाती है तो इसको बचाने के लिए हमने आप थीम रखी हमने बाई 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 टू सोप और सो का हर्बल ड्राई स्क्रप आप इस्तेमाल करिए इस हर्बल ड्राई स्क्रप को आप बहुत इसका इस्तेमाल लखा है आप सिंपल आप बहुत जली में है तो आप चेहरे को जैसे एक बार आपने चेहरे पर पानी लगाया और इसको आपने हाथ में लिया और हाथ में लेके को रगड़ने की जरुवत कोई नहीं इसको है सिंपल आप समझे ना चेहरे पर पानी लगाया इसको लगा के हलके से रफ कर लिया अगर आप टाइम है तो इसको थोड़ा पहले आप गुलाब जल में साधे पानी में या कच्छे दूद में भिगो दीजिए उसका पेस्ट बन आप डेली यूस कर सकते हैं इसको लगा सकते हैं बच्छे भी लगा सकते हैं हर एज ग्रूप में उसके हम इसो में तो केसर है, और चंदन का पौाउडर है, तो इसikes के कई चीजिए हमने इसको बनाया है है। करती है, और आपकी जो डट सेल्सथ हैं उनको भी ये चेयरे से वासाउट करती हैं, डट सेल्सको भी है और इसके बाद जब आपने इसको आप नहाँ चुके तो नहाने के बाद फिर जब आप चेहरे में अपने क्रीम पाउडर लगाते हैं रोटीन के तरीके से तो कोई भी ये हमारा सक्ती का फेस सीरम है ये हमारा इंडिया में अपने तरीके का यूनिक फार्मुलेशन है और ये अल्टरा थिन है जो एक सीरम का कांसेट लोगों ने बनाया है इसा कुछ नहीं है ये अल्टरा थिन हमने बनाया है सबसे बड़ी खूबी ये है और इसके बारे में हमारा क्लेम है कि सक्ती के फेस सीरम को आप एक नीच्रल सक्न सिफ्टी आर्मर के तरीके से डेली यूज कर सकते हैं सुबह साम कोई भी केमिकल वाली कास्मेटिक अपने चेहरे पे लगाने के पहले आप इसकी दसवारा बूंद अपनी हतेली में लीजिए ये ड्रापर इसमें लगा हुआ है और इस ड्रापर की दसवारा बूंद आप हतेली में रखिए और दोनों हातों में करके आप चेहरे में इसको हलके से लगा लीजिए तो ये एक आपका सुरच्छा कवच हो जाएगा और उसके बाद फिर क्रीम या केमिकल वाली कास्मेटिक कोई मेक अप काप करते हैं तब इसको लगाएंगे तो जो केमिकल के साइड एफेक्ट्स हैं जो आपकी स्किन को दीरे दीरे डैमेज करते हैं उसके लिए ये सुरच्छा कवच का काम करेगा सक्की फेश सीरम दिये देट तो हमने ऐसे रखे हैं कि इसको हमारे मैक्सिमम ग्रहक अपोर्ड कर पाएं और इसके अभी जो इंक्रोडेक्ट्री प्राइस हमने रखे हैं वो रखे हैं आठ सो सत्तर रुपाएं